Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 68 subject maths class tenth, हमारी डेट फोर्टीन ऑफ जनवरी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वर्कशीट में हम जो चैप्टर करेंगे surface area of combination of solid, surface area and volume हमने चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसमें कल हमने फॉर्मूले जो होते हैं वो हमने पढ़े थे और आपको मैंने लर्निंग के लिए भी दिए थे। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे चैप्टर में सिर्फ उन फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आपको हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो सॉलिड्स हैं, अगर हम दो सॉलिड्स को फॉर एग्जांपल एक सिलेंडर एक हेमिस एक हेमिस्फीयर, जैसे आपको डायग्राम में दिख रहा हो, इनको आपस में जोड़ दिया जाए तो इन कॉम्बिनेशन में किस तरीके से सरफेस एरिया निकलेगा। देखो फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट एग्जाम्पल से देखते हैं। A vessel in the form of a hollow hemisphere, एक वेसल है जो होलो हेमिस्फीयर की शेप में है, mounted by a hollow cylinder, जिसके ऊपर क्या है, एक होलो सिलेंडर है। तो जो डायमीटर है हेमिस्फीयर का वो कितना है, डायमीटर है हेमिस्फीयर का 14 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी होगी, 7 सेंटीमीटर है ना। और जो टोटल हाइट है वेसल की वो कितनी है, 13 सेंटीमीटर है। तो find the inner surface area of the vessel, तो आपको क्या करना है, इनर, इसका इनर सरफेस एरिया निकालना है और आपको पाई की जगह क्या यूज़ करना है, twenty two by seven. So अब देखो रेडियस ऑफ जो सिलेंडर है, रेडियस सिलेंडर की रेडियस भी वही होगी जो हेमिस्फीयर की है, मतलब 7 सेंटीमीटर है ना। और जो हाइट है हेमिस्फीयर की वो कितनी होगी, जो रेडियस होगी वही होती है ना हाइट, तो यहाँ पे तो ये भी 7 सेंटीमीटर होगी। अब सिलेंडर की हाइट कितनी होगी, ये पूरा टोटल 13 था, हेमिस्फीयर की 7 है हाइट, तो 13 माइनस 7 कितना बचा, 6। तो हाइट ऑफ सिलेंडर कितना हो जाएगा, 6 centimetre. So inner surface area of the vessel, इसका इनर सरफेस एरिया निकालना है तो सिलेंडर का सरफेस एरिया निकालना पड़ेगा और हेमिस्फीयर का, ठीक है, दोनों के कर्व सरफेस एरिया को हम ऐड करेंगे तभी निकलेगा, दोनों से मिलकर मिला है। तो कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, सिलेंडर का होता है टू पाई आर एच और हेमिस्फीयर का क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, यही होता है। ये आपको कैसे पता लगा, ये जो कल हमने वो टेबल की थी जिसमें फॉर्मूला थे सारे, उससे किया। इसलिए मैं आपको बोल रही थी इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको वो फॉर्मूले लर्न लर्न होने चाहिए, ठीक है। उनको बार बार लिख लिख के प्रैक्टिस करो, आपके टिप्स पे होने चाहिए कौन से क्वेश्चन में कौन सा फॉर्मूला, जो सिलेंडर है, इन सब के जो फॉर्मूले हैं वो अगर आपको आते होंगे तो पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है inner surface of the vessels. अब इनर सरफेस एरिया निकालना है तो इनमें वैल्यूज पुट कर देंगे। सो टू पाई क्या है, twenty two by seven, R क्या है सिक्स और एच क्या है टू, ठीक है ना। रेडियस कितनी है, सिक्स है ना सिलेंडर की, और एच कितनी है, सॉरी एच कितनी है, सिक्स है ना सिलेंडर की, टू पाई आर एच। अब देखो यहाँ पे एक सेवन मिसिंग है ना, आर का एक आर मिसिंग है, यहाँ पे एक सेवन मिसिंग है, कोई बात नहीं, चलो। Next two pi r square, two pi, pi की जगह twenty two by seven, r square, r कितना है सेवन, तो सेवन का स्क्वायर। तो बस इसको सॉल्व करके जो आपका आंसर आएगा वो आ जाएगा फाइव सेवन टू। तो जो इनर सरफेस एरिया है वेसल का वो कितना है, five hundred seventy two centimetre square, ठीक है। नेक्स्ट देखो, सो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर टू है, एक क्यूबिकल ब्लॉक है जिसकी साइड कितनी है, सेवन सेंटीमीटर की क्यूब है जिसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट तीनों चीज़ें क्या होती हैं, सेम होती हैं। तो क्यूबिकल ब्लॉक है जिसकी साइड सेवन सेंटीमीटर दी है, उसके ऊपर क्या एक हेमिस्फीयर रखा है। What is the greatest diameter of hemisphere can have, तो ये मतलब सबसे बड़ा हेमिस्फीयर कितनी इसकी मैक्सिमम डायमीटर हो सकती है, कितना हो सकता है इसका डायमीटर हेमिस्फीयर का। Find the surface area of the solid, और आपको क्या निकालना है, सरफेस एरिया निकालना है इसका सॉलिड का, ठीक है। देखो सो डायग्राम में से हम देखेंगे जो ग्रेटेस्ट डायमीटर हेमिस्फीयर का क्यूब एज सेवन सेंटीमीटर है जिसकी will be equal to the cube's edge, वो किसके इक्वल होगा, जो क्यूब की एज है उसके हिसाब से ही होगा डायमीटर, इसका डायमीटर, ठीक है। तो देखो जो रेडियस है हेमिस्फीयर का वो क्या है, रेडियस है सेवन बाई टू, ये आपकी सेवन है तो इसका हाफ हो जाएगा, सेवन बाई टू होगा radius, three point five centimetre की सेवन तो डायमीटर होगा, ठीक है। तो total surface area of solid, तो इस पूरे का टोटल सरफेस एरिया निकालना है तो क्या होगा, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब, इस क्यूब का सरफेस एरिया निकालो, प्लस में curved surface of hemisphere, hemisphere का कर्व्ड सरफेस एरिया निकालो, माइनस में बेस ऑफ हेमिस्फीयर, इसका बेस माइनस करना पड़ेगा हमें, ठीक है। सो सरफेस एरिया क्यूब का क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है, जबकि ए क्या है आपका फोर्टी नाइन, सॉरी ए क्या है आपका सेवन है, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा फोर्टी नाइन। फिर कर्व्ड सरफेस एरिया हेमिस्फीयर का क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर होता है, टू, टू इंटू पाई क्या होता है twenty two by seven R square, R यहाँ पे क्या है सेवन साइड है तो उसका हाफ सेवन बाई टू, ठीक है, is equal to two ninety four plus twenty two by seven, कितना आंसर आ जाएगा आपका thirty three thirty two point five centimetre cube. तो ये निकला हमारा total surface area of solid, ठीक है। अब देखो अब आपको क्या करना है, क्वेश्चंस जो आज आपकी वर्कशीट में गिवन है, दो क्वेश्चंस आपको गिवन है। फर्स्ट आपका क्वेश्चन है, दो क्यूब्स है, each of volume volume sixty four centimetre cube, दो क्यूब आपको दिए हुए हैं जिनकी वॉल्यूम 64 सेंटीमीटर क्यूब है, दोनों की एंड टू एंड जुड़े हुए हैं, मतलब इनके बीच में गैप नहीं है, जुड़े हुए हैं इस तरीके से। Find the surface area of resulting cuboid, तो आपको जो ये क्यूबॉइड बन चुका है, दो क्यूब से क्या बन गया, क्यूबॉइड बन गया, तो जो ये क्यूबॉइड बन गया है इसका आपको सरफेस एरिया निकालना है। सो देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सो देखो वॉल्यूम आपको हर एक क्यूब का दे रखा है 64 सेंटीमीटर क्यूब, तो वॉल्यूम से मैं साइड निकाल लूँगी और दो साइड्स को मिला के क्यूबॉइड बन रहा है ना, तो देखो वॉल्यूम ऑफ क्यूब से पहले मैं साइड निकालूंगी, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या, क्यूब क्या होता है, साइड का क्यूब, और 64 को मैं 4 का क्यूब लिख सकती हूँ, तो यहाँ से जो साइड है वो कितनी आ गई, 4 सेंटीमीटर आ गई। अब आपको ऐसे दो क्यूब जोड़ने हैं, चार चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर ये हो गया, चार सेंटीमीटर ये, क्योंकि दो क्यूब से मिलकर क्यूबॉइड बन रहा है ना, तो लेंथ कितनी होगी, चार और चार, दो गुना में कर दिया चार को, क्योंकि दो क्यूब थे, आठ सेंटीमीटर होगी। इसी तरीके से जो ब्रेड्थ है वो भी क्या हो जाएगी, जो आपकी ब्रेड्थ है वो कितनी होगी यहाँ पे, फोर सेंटीमीटर और जो हाइट है वो कितनी होगी? फोर सेंटीमीटर ये सारी तो सेम रहेंगी, सिर्फ़ लेंथ में क्या हो जाएगा? टू टाइम्स हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक जोड़ने के बाद लेंथ पे इफ़ेक्ट पड़ रहा है हाइट और ब्रेड्थ वही है, ठीक है? तो सरफेस एरिया क्या होगा क्यूबॉइड का? Two into length into breadth plus breadth into height plus height into length तो यहाँ से टू इंटू एल और बी ठीक है? एल क्या है? एट बी क्या है? फोर एट फोर ज़ा थर्टी टू इस तरीके से B into H four four ज़ा सिक्सटीन एच एल कितना हो गया? एट फोर ज़ा थर्टी टू सो आपका जो आंसर आएगा कितना हो जाएगा? Two into eighty one sixty centimetre square ठीक है तो ये हमारा सरफेस एरिया निकला क्यूबॉइड का जब हम दो क्यूब को आपस में मिला देते हैं। क्लियर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये आपका फ़र्स्ट क्वेश्चन था, इसको लिख लेना यहाँ पे, ये आपका फ़र्स्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू तो सेकंड क्वेश्चन में कहता है कि जो डेकोरेटिव ब्लॉक है जो आपको फिगर में यहाँ पे दिखाया गया है, ये दो सॉलिड से बना है। नीचे क्या क्यूब है, ऊपर क्या एक हेमिस्फीयर है। तो जो ब्लॉक जो बेस है ब्लॉक का, क्यूब का, उसकी एज फाइव सेंटीमीटर है जो साइड है, और हेमिस्फीयर है वो उसके ऊपर फिक्स कर रखा है, जिसकी डायमीटर फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर है। तो आपको टोटल सरफेस एरिया निकालना है इस पूरे ब्लॉक का, ठीक है? देखो question number two so question number two में क्या दिया हुआ था आपको? जो टोटल सरफेस एरिया निकालना है इस ब्लॉक का, टोटल सरफेस क्या होगा? Total surface area of cube निकाल लो, प्लस में total surface area of hemisphere निकालो, बस बेस माइनस कर दो हेमिस्फीयर का, क्योंकि बेस नहीं है इसका, ठीक है? तो total surface area of cube क्या होता है? क्यूब का फॉर्मूला होता है सिक्स ए स्क्वायर, ए क्या आपकी साइड है तो सिक्स साइड का स्क्वायर, प्लस में कर्व सरफेस एरिया क्या होता है हेमिस्फीयर का? टू पाई आर स्क्वायर होता है, माइनस में base area of hemisphere, base का जो एरिया है क्या होता है? सर्कल, सर्कल का क्या फॉर्मूला होता है? पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे, साइड आपको फाइव गिवन है, two into twenty two by seven, radius जो है और वो कितनी है? टू पॉइंट वन है, क्योंकि फोर पॉइंट टू आपका क्या है डायमीटर है, तो उसका जो हाफ है कितनी हो जाएगी रेडियस? टू पॉइंट वन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे pi r square twenty two by seven by into two point one का होल स्क्वायर। बस अब इसको सॉल्व करके जो आपका आंसर आएगा वो आ जाएगा one sixty three point eight six centimetre square, ठीक है। तो यही हमें निकालना था सिंपली, और total surface area of block, तो हमारा आंसर निकला है one sixty three point eight six centimetre square. तो ये दो क्वेश्चन ही आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.